जहर्खन बंदी का आप समर्थन कर रहे हैं क्या बात है देखिए इसलीए हम लोग कर रहे हैं क्योंकि अभी ततकाल में जहर्खन सरकार राई है साठ और चालीश का इसमें पता ही नहीं चल रहा है कि साठ किसका है और 40 किसका दोनों में असने दन सील है किसी को कुछ पता ही नहीं चल रहा है, तो वही हम चाहते हैं कि साथ या जहरकंडी का है, या फिर चालिस भारी का है या फिर ऐसा बाहरी का है। जार्कन बंदी का जो 72 घंटे का जो चात रेक्ता में द्वारा बताया गया था उसका आम लोग समर्थन के लिए यह पर उपस्दित होई देखे वह सब्सक्राइब नहीं दिन में कुछ नहीं हो सकता ऐसी तो चात्र का केरियर सबसे बड़ा होता है केरियर नहीं बनेगा तो लेकिन आप जो बोले कि मतलब जर्रतों का समान आदमें पूरा नहीं उपा रहा है सारा हो रहा हो इसा कोई बात नहीं है हम लोग दुकान बंद कराते हुए यहां तक आए लेकिन जो है एंबूलेंस अपका मेडिकल अधर इस सब दुकान सब खुला रहा है बाकी बास सब दुकाने बंद रहे हैं तो अभी आप लोग सुन पारे थे कि छात्रों ने आपने बाते रखी हैं लोगों के लिए रखा जा रहा है इसा बात नहीं है लेकिन बाकी जो दुकाने वह सब कुझे बंद किया जा रहा है क्या बात है आज क्यूं जो जात्रों बंदी का जहाप लोग समसर करें देखिए अले सबसे मरांग जारकन पनोत ने जितना अब आदिवसी संतार जितना गी मिना कुताब ना अलिंग पाथा से कौन जोहार लिंग माबेन के ना अले तिहीं जहां उमीद लईते तिहीं आब कि यह किदा है आप जार्खोन पनोत चीत करना एता भी आर बेंगो लासा मूरिशा तमिलनाडू जो तो ठेन नब्य दस रेना रेशियो चला करना आप जार्खोन पनोत रेदो नो शाट चालिस ना यह दा उना कि बिरोद लगी आले सरकार ले जगावे करना सरकार को बताना अचार है कि आज हम लोग सरक से साधन तक आज तो सरक बंद कर रहे हैं ऐसा दिन एक दिन आएगा कि हम लोग साधन में घुशने को मजबूर हो जाएंगे और आपको भी मजबूर कर देंगे इसलिए मैं सरकार को चिताओन ही देना चाहता हूं कि आप जल्द से जल्द समझ जिए और विदार्तियों का जो दूख दर्द है उसको समझ के यह सब सलोशन का कोशिस करें अन्याथा आने वाला विदान सभा चुनाव दूहजार चोविस में मजबूरान हम लोग जूमरा पहाड में छात्र मोर्चा का सरकार बनेगी यही मैं जरकन सरकार को चेताओन दे करके अपने बाते रखी क्या उनके मांगे हैं क्या वो चाहते हैं अपना दुख दर्द जो बता रहा है कि उन्हें क्या समयसिया हो रही है